नमस्कार, मैं साहुल पांडे और आप बने हुए हैं Main Media के साथ। बात kisan vidheyak की करेंगे। kisan vidheyak जो कि कल Rajya sabha से भी पास हो गया, लेकिन भारी हंगामा हुआ। देश भर में कई जगहों पर किसान इसका विरोध कर रहे हैं तो कुछ जगहों पर किसान इसके समर्थन में हैं। खासतौर पे पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी, यानी कि इन जगहों पे किसान इस bill का जो है विरोध कर रहे हैं। लेकिन सरकार बार-बार किसानों को समझाने की कोशिश कर रही है कि इस विधेयक में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो किसानों के खिलाफ जाती हो, और ये बताने की कोशिश कर रही है कि 2022 तक जो सरकार का प्लान है कि किसानों की आय दोगुनी करनी है, उसमें यह कारगर सिद्ध होगा और एक क्रांतिकारी कदम सरकार इसे बता रही है। लेकिन इस विधेयक में है क्या? खासतौर पर बिहार की बात करें तो बिहार में इस विधेयक को लेकर कोई ऐसा आंदोलन नहीं देखने को मिल रहा है, ना कोई जो है इस पे विरोध ऐसा कर रहा है। हालाँकि राजनीतिक पार्टियों ने विरोध जताया है, कुछ लोग लोगों ने बंद का भी ऐलान किया है, बंद का आह्वान किया है, लेकिन किसान स्तर पे यानी जो आम किसान है उन्होंने अभी तक इस विधेयक के बारे में कुछ भी कह नहीं कहा है, यानी कोई विरोध नहीं दिख रहा। शायद जानकारी का अभाव है या फिर कहें किसान, ज़्यादातर जानकारी का ही अभाव है। लेकिन अगर बात करें कि इस विधेयक में है क्या, जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं और सरकार क्यों इस विधेयक को लाना चाहती है, क्यों इसे अच्छा बता रही है, ये दोनों ही पक्ष को हमें समझना पड़ेगा। तो आइए चलिए आपको बताते हैं कि इस विधेयक में खास क्या है। kisan vidheyak जो पास हुआ है उसमें तीन तरह के bill हैं। पहला जो bill है वो है कृषि उत्पादन, व्यापार और वाणिज्य यानी संवर्धन और सुविधा से जुड़ा हुआ मामला है। अब इसके बारे में क्या है तो सबसे पहले बता दें कि इसमें सरकार कह रही है कि हम एक फ्री मार्केट देंगे और साथ में प्राइस डिस्कवरी, जो एक टर्म आ रहा है कि प्राइस खुद से डिस्कवर किया जा सकेगा, ये सुविधा जो है किसानों को मिलेगी। इसमें जो सबसे बड़ी बात आ रही है वो है apmc, यानी अभी तक जो किसान अपना अनाज बेचते थे वो apmc के ज़रिए जाके बेचते थे, यानी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन मार्केटिंग कमेटी एक हुआ करती है हर ज़िले में, जहाँ पे किसान अपना सामान लेकर के, अपना प्रोड्यूस लेकर के जाते हैं और वहाँ पर आतड़ियों की अलग-अलग दुकानें होती हैं, उन दुकानों पर जा कर के अपना सामान दिखाते हैं। उन दुकानों पर व्यापारी होते हैं जिन्हें आप बिचौलिया भी कह सकते हैं। ये बिचौलिया किसानों के सामान को देखते हैं, उसका, उसकी क्वालिटी जांच होती है और उस अनुसार से फिर मूल्य तय होता है और फिर जो है अभी उनका अनाज बेचा जाता है। लेकिन अब यहाँ पे क्या सरकार कह रही है कि अब जो है apmc पे जो है किसानों को डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। किसान जो है अब जो है फ्री मार्केट में यानी कहीं पे भी जो है अपना सामान खुद से बेच सकेंगे और अपने जो प्रोड्यूस है उसका एक मूल्य निर्धारित करके वो सामान बेच सकेंगे। अब यहाँ पे कुछ और बातें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट की बात आ रही है कि इस पे जो दिक-, इसमें जो दिक्कतें आती हैं वो जो है अब ख़त्म होगा, क्योंकि जब फ्री मार्केट होगा तो राज्य सरकार जो है, उस पर रोक नहीं लगा सकेगी। जैसे कि अभी आलू का एक प्रोडक्शन हुआ, वेस्ट बंगाल में आलू का प्रोडक्शन ज़्यादा हुआ था, लेकिन उड़ीसा में ज़रूरत थी आलू की, लेकिन वेस्ट बंगाल की सरकार ने जो है उस पर रोक लगा दी कि यहाँ से आलू वहाँ नहीं जाएगा। ऐसे में उड़ीसा में आलू के दाम जो है वो बढ़ गए। तो इस तरीके की मुश्किलें जो है अब नहीं आएंगी, क्योंकि अगर मार्केट फ्री मार्केट में बेचना होगा तो किसान बिहार से कहीं दूसरे जगह भी जा कर के अपना सामान बेच सकेगा, उसके लिए राज्य सरकार जो है उस पर पाबंदी नहीं लगा सकेगी। अब किसानों की दिक्कतें क्या हैं, जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं वो क्या कह रहे हैं, ये आपको बता देते हैं। पहला क्या है कि मूल्य का जो आश्वासन है और कृषि सेवाएं, जो apmc होता है वहाँ पे जो है सरकार वहाँ से टैक्स वसूलती है, लगभग छः प्रतिशत का टैक्स वसूलती है। हरियाणा, पंजाब और वेस्टर्न यूपी जैसे इलाकों में जो इससे टैक्स आता है, सरकार उन टैक्सों को कलेक्ट करती है और फिर किसान कृषि सुविधा में यानी ग्रामीण कृषि की सुविधा को लेकर के काम करती है और apmc के डेवलपमेंट में काम करती है। तो ऐसा कहा जा रहा है कि अब वो टैक्स जो है नहीं मिल पाएगा, तो किसान किसानों के लिए या फिर कृषि संबंधी जो विकास कार्य हैं सरकार वो नहीं कर पाएगी। और ऐसा बताया जा रहा है कि सरकार इससे बचना चाहती है, इसीलिए ये फ्री मार्केट का कॉन्सेप्ट सरकार लेकर आई है। अब दूसरी बड़ी बात आपको बता दें कि बेरासी दशमलव दो एक प्रतिशत जो है हमारे देश में मार्जिन मार्जिनलाइज्ड farmer है, यानी छोटे farmer है। तो वो छोटे farmer कैसे अपने प्रोडक्ट को फ्री मार्केट में जाकर बेच पाएंगे, क्योंकि अभी तक apmc की बात करें तो वो वहाँ जाकर के बेच पाते थे, लेकिन यहाँ पे ये बड़ी दिक्कत देखने को मिल रही है। और तीसरी बड़ी बात, एक एक एग्जाम्पल दिया जा रहा है बिहार का। 2005-6 में बिहार में यही किया गया था, लेकिन उसके बाद से क्या हुआ, बिहार में फ्री मार्केट होने के बावजूद भी बिहार के किसानों को कोई फ़ायदा नहीं हुआ है चौदह सालों में। और इसीलिए जो है हरियाणा पंजाब के किसान कह रहे हैं जब वहाँ पे ये मॉडल फेल हो गया है तो फिर क्या गारंटी है कि ये मॉडल जो है देश में सफल रहेगा। तो सरकार की दलीलें अपनी तरफ हैं और किसानों की दलीलें अपनी तरफ हैं। इस विधेयक में जो दूसरा बिल है वो जुड़ा हुआ है मूल आश्वासन और किसान तथा कृषि सेवाओं से जुड़ा हुआ है, यानी सशक्तिकरण और संरक्षण से जुड़ा हुआ ये मामला है। अब इसमें क्या है कि जैसे क्या होता है कि किसान अपना प्रोडक्ट जो है खेती करता है, बुआई करता है। बुआई करने के बाद फिर उसमें बहुत सारे काम होते हैं, सिंचाई से लेकर के उसमें खरपतवार हटाने से लेकर के उसको रख रखाव तक की बात होती है। तो इसमें क्या होता है, कभी मौसम ख़राब हो गया तो सुखाड़ हो जाता है, कभी बाढ़ आ जाता है। तो किसान जितना सोचता है कि मैं इतना पैदाइश करूँगा उतना नहीं हो पाता और क्वालिटी भी घटती है और क्वांटिटी भी घटती है। तो इससे क्या होता है कि वो उसने जितना अनुमान लगाया होता है कि वो इतना कमा सकता है, वो अनुमान जो है कहीं ना कहीं कम हो जाता है और उससे कृषि में घाटा होता है। अब क्या होता है कि वो ये सामान जो है जब ले करके जाता है दूसरे बेचने के लिए, तो वहाँ पे जो है अलग-अलग तरीके की बातें करके उसके सामान का भाव जो है कम कर दिया जाता है। तो ये बड़ी बात होती है। लेकिन सरकार क्या कह रही है कि अब ये जब नया कानून आएगा, इसके ज़रिए क्या होगा कि किसानों को अब इसकी चिंता नहीं करनी पड़ेगी। दरअसल इसमें कहा गया है कि किसान जो है, किसानों के बीच में और जो कंपनियां होंगी उनके बीच में एक करार होगा, एक जो है कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। इसमें कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की बात कही गई है, यानी कि जैसे किसी कंपनी को चाहिए बहुत ज़्यादा टन अमाउंट में जो है उसे धान चाहिए ताकि वो अपना प्रोड्यूस बना सके, तो वो किसी गांव में गया और वहाँ के किसानों को देखा कि इतनी ज़मीन में मेरा जो है धान हो जाएगा, तो फिर वो क्या करेगा कि उस गांव के जितने भी किसान हैं उनसे एक अलग-अलग जो है कॉन्ट्रैक्ट उनके ज़मीन प्रोड्यूस को लेकर के बनाएगा और उस प्रोड्यूस के हिसाब से उसमें भाव तय हो जाएगा कि हम आपका अनाज जो है इतने रुपए में खरीदेंगे। ऐसे में क्या होगा कि किसान जो है अपना जो पैदाइश करेगा उसका मूल्य पहले से फिक्स होगा, यानी मार्केट में मूल्य बढ़े या घटे किसान को उतना ही भाव मिलेगा, ऐसा सरकार का कहना है। लेकिन यहाँ पे एक बड़ी अड़चन जो है किसान, एक बड़ी अड़चन है जो किसान बता रहे हैं, वो क्या है, किसान कह रहे हैं कि मान लीजिए कि हमने कॉन्ट्रैक्ट किया बीस रुपये का और हमारी पैदाइश अगर अच्छी हुई तो हमें बीस रुपये तो मिलेंगे, लेकिन जब मार्केट में वैल्यू कम हो जाए, मान लीजिए मार्केट में वैल्यू पंद्रह रुपये है, तो बड़ी कंपनियां जो हैं वो क्यों हमें बीस रुपया देंगी। कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से हो सकता है कि वो हमारे सामान में जो है बहुत सारे जो है खराबियाँ निकाल दें और कहें कि ये तो दाना सही नहीं हुआ या फिर इसका रंग सही नहीं हुआ, ये क्वालिटी सही नहीं है, और इस तरीके से वो कह सकते हैं कि हम जो है कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से नहीं बल्कि इस दाम पर आपसे सामान लेंगे। ये किसानों की दिक्कतें हैं। यहाँ पे सरकार कह रही है कि हम इस चीज़ को एसडीएम लेवल पे या फिर डीसी लेवल पे सुलझाएंगे, यानी डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट के लेवल पे या सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के लेवल पे इस चीज़ को, मामले को सुलझाएंगे। लेकिन एक बड़ी दिक्कत है, जो बड़े पार्टनर हैं, जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं, उनके पास पैसा है। ऐसे में जब ये, ये मामला किसानों के बीच में और बड़े पार्टनरों के बीच में जब फंसेगा तो जीत किसकी होगी, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पर न्याय क्या किसान को मिल पाएगा, ये कहना सबसे बड़ी मुश्किल बात है और यहीं पे जो है पेंच फंस रहा है। इस विधेयक में जो तीसरा बड़ा बिल है वो सिर्फ किसानों के लिए नहीं है बल्कि आम नागरिक के लिए भी है, जो खेती नहीं करता है लेकिन खेती के चीज़ों पर डिपेंडेंट रहता है, यानी प्रोडक्ट खरीदता है, पेट भरता है, उसके लिए भी ये ज़रूरी है। दरअसल ये जो है आवश्यक वस्तु संशोधन कानून है 2020। इससे पहले ऐसा ही एक कानून लाया गया था 1955 में। उस समय क्या था, माउथ टू शिप का एक कॉन्सेप्ट था कि सरकार बाहर से अमेरिका अमेरिका से शिप से सामान मंगाती थी और फिर उसे सप्लाई करती थी लोगों के पास कि लोग उसे खरीद सके, दुकानदारों को देती थी। क्योंकि उस समय क्या था कि ब्लैक मार्केटिंग होने की संभावना बहुत ज़्यादा थी। लोग जो है जिनके पास पैसा था वो किसानों से सामान खरीद करके स्टोर कर लेते थे और फिर समय पड़ने पर उसे ज़्यादा मूल्य में बेचते थे, यानी कालाबाजारी और जमाखोरी जैसी चीज़ें ना हो, इसके लिए 1955 में ये कानून लाया गया।
अब जो ये सरकार कानून लेकर आई है, इसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि कुछ चीज़ों को एसेंशियल कमोडिटी से सरकार ने हटा दिया है। सरकार का कहना है कि इन चीज़ों का उत्पादन बहुत ज़्यादा हो गया है, ऐसे में जो है अब इनको एसेंशियल कमोडिटी से हटाया जाए ताकि प्राइवेट प्लेयर इसमें आ सकें और किसान जो है, किसान के पास क्योंकि दिक्कत होगा, जब ज़्यादा प्रोड्यूस होगा तो किसान के पास जगह नहीं है रखने के लिए। ऐसे में अगर प्राइवेट प्लेयर्स आएंगे तो वो जो है इन्वेस्ट करेंगे इसमें और वो अपने पास, उनके पास कोल्ड स्टोरेज हो, जो भी चीज़ हो, वो वहाँ पे स्टोरेज की व्यवस्था करके उस चीज़ को रख सकेंगे। अब यहाँ पे बात क्या फंस रही है, बड़ी बात ये है कि किसान कह रहे हैं कि अगर हमने प्राइवेट प्लेयर्स को सामान बेचा तो हमने तो एक समय पर सामान बेच दिया, प्राइवेट प्लेयर्स ने उस चीज़ों को जो है स्टोर करके रख लिया और जब ज़रूरत की बात हो गई उस समय प्राइवेट प्लेयर्स क्या बताएंगे कि उनके पास कितनी चीज़ें हैं। इसमें जमाखोरी की जो आशंकाएं हैं वो सबसे ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे दो चीज़ें हैं। सरकार ने कहा है कि आपातकाल की स्थिति में और बहुत कोई सी आपदा की स्थिति में जो है ऐसा जो है नहीं होना चाहिए, मतलब कि जितना भी स्टोरेज होगा उसमें ये जो है नियम लागू नहीं होगा, यानी जो जिन चीज़ों को एसेंशियल कमोडिटी से हटाया गया है वो वो आपदा की स्थिति में लागू नहीं होंगे। ऐसे में अगर प्राइवेट प्लेयर्स आते हैं तो फिर क्या होगा, इसके लिए एक एग्जांपल आपको दे देते हैं। 2005 और 6 में ऐसा ही कुछ हुआ था, प्राइवेट प्लेयर्स आए थे, उन्होंने किसानों से सामान खरीदा था और उसे स्टोर कर लिया था। हुआ क्या था कि जब आपात जब देश में सामान की प्रोड्यूस की कमी हो गई थी तो सरकार ने इन प्राइवेट प्लेयर्स से कहा था कि आप जो है हमें ब्यौरा दें कि आपके पास कितना अनाज है। ऐसे में इन प्राइवेट प्लेयर्स ने सही सही जानकारी नहीं दी थी। इससे क्या हुआ था कि सरकार को जानकारी के अभाव में बाहर से, देश से बाहर से जो है अनाज मंगाना पड़ा था और उसमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा हुआ था। ऐसे में यहाँ सवाल उठता है कि अगर प्राइवेट प्लेयर्स आ रहे हैं तो क्या गारंटी है कि वो जमाखोरी नहीं करेंगे। अगर ऐसा है, अगर जमाखोरी को लेकर के सरकार के पास कोई सख्त कानून है या फिर ऑडिट करने को लेकर कोई सख्त नियम है तो सरकार को उसे बताना चाहिए। ऐसा जो है इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं, ऐसा इस मामले के जानकार कह रहे हैं। तो ये जो पक्ष था हमने आपके सामने रखा कि पक्ष सरकार क्या कह रही है और किसान क्या कह रहे हैं। अब यहाँ पे दो बड़ी चीज़ें जो है फंस रही हैं। पहला, apmc के मामला को हमने आपको बताया कि अगर apmc ख़त्म हो जाएगा तो किसानों के लिए जो दूसरी बड़ी समस्या होगी वो msp की बात है। msp की जो msp का मामला जो फंस रहा है, यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस का की जो बात है, सरकार हर साल अनाउंस करती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, उस पर जो है आ, किसान जो है अपना अनाज बेचते हैं। लेकिन आपको एक जानकारी दे दें कि हमारे देश में मात्र छः दशमलव छः सात प्रतिशत जो किसान हैं वो ही msp का फ़ायदा उठा पाते हैं।
एक रिपोर्ट आई थी नीति आयोग की, उसमें स्टेट वाइज इस चीज़ की की जानकारी दी गई थी और जब उसमें बिहार की बात, बिहार की बातें जब आप उसमें पढ़ेंगे तो आपको उसमें कोई आंकड़ा नहीं दिखेगा, बस इतना बताया जाएगा कि बिहार में अवेयरनेस की कमी है। वेस्ट चंपारण का एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसमें बताया गया है कि यहाँ के लोग इसलिए जा कर के msp पर अपना सामान नहीं बेच पाते क्योंकि जो सरकारी apmc है वो किसानों की पहुंच से बहुत ज़्यादा दूर है और फिर किसान सोचते हैं कि हम उतना दूर लेकर जाएंगे, उससे बढ़िया हम यहीं पे थोड़ा कम दाम में बेच लें क्योंकि मामला बराबर का पड़ता है। तो इस तरीके की बातें हैं। लेकिन पंजाब, हरियाणा और जो वेस्टर्न यूपी है, इन इलाकों में msp पर जो है सामान बेचने वाले, प्रोड्यूस बेचने वाले किसान सबसे ज़्यादा हैं और वहाँ पे ये जो यूनियन भी है वो ज़्यादा मजबूत है, इस कारण से उस जगह पर ज़्यादा विरोध हो रहा है। अब ये kisan vidheyak फ़ायदेमंद है या या फ़ायदेमंद नहीं है, ये आप अपने हिसाब से सोच सकते हैं। हमने आपको पक्ष भी बता दिया, विपक्ष भी बता दिया और आप आप इसके अनुसार जो है आकलन कर सकते हैं कि ये kisan vidheyak कैसा है। सरकार ने हालांकि जो जिन मुद्दों को लेकर के बहस हो रही है, किसान विरोध कर रहे हैं, उस पर सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि msp नहीं हटेगा, msp पहले की तरह जारी रहेगा। apmc का के भी जो जितने भी गोदाम है वो भी चलेंगे, यानी किसान के पास दोनों ऑप्शन मौजूद है, वो चाहे तो फ्री मार्केट में जाए, वो चाहे तो सरकारी जगह पर जाके अपना अनाज बेचे। अब ऐसे में आप क्या सोचते हैं ये आप हमें जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, आप बने रहें हमारे साथ। नमस्कार।